Hello dear, welcome back to my channel. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे English reader class eighth का lesson eight, the missile man of India. बच्चों, एपीजे अब्दुल कलाम को the missile man of India के नाम से भी जाना जाता है। इस लेसन में बताया गया कि एपीजे अब्दुल कलाम का जीवन कैसे बीता और उन्होंने भारत देश को क्या-क्या दिया। बच्चों, चलते हैं लेसन की तरफ। अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, एपीजे का फुल फॉर्म नाम है ये, अब्दुल पाक, Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. Usually known as Doctor APJ Abdul Kalam, was the 11th President of India from 2002 to 2007. Usually का मतलब आमतौर पर या ज़्यादातर, नॉन एज जाने जाते हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, अब्दुल कलाम के नाम से जाना जाता है। मतलब आमतौर पर या ज़्यादातर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर जाना जाता है, के नाम से जाना जाता है। और इनका फुल फॉर्म नाम क्या है? फुल फॉर्म है अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम और इनको शॉर्ट में कहते हैं doctor APJ Abdul Kalam. Was the eleventh president of India, Bharat के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। प्रेसिडेंट का मतलब राष्ट्रपति। कब से कब तक? 2002 से 2007 तक ये प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति रहे भारत के। APJ Abdul Kalam was born on 15 October 1931। Was born का मतलब पैदा हुए थे। एपीजे अब्दुल कलाम 15 अक्टूबर 1931 को पैदा हुए थे। एट रामेश्वरम इन तमिलनाडु, तमिलनाडु के रामेश्वरम में। ऑल्दो यद्यपि या हालांकि, he was born in a poor family, वह एक गरीब परिवार में पैदा हुए। पुअर फैमिली मतलब गरीब परिवार। हालांकि वह एक गरीब परिवार में पैदा हुए। He was an exceptionally brilliant child. Exceptionally का मतलब होता है असाधारण रूप से। He was an exceptionally brilliant child. Brilliant का मतलब प्रतिभाशाली या होशियार।
वह एक असाधारण रूप से प्रतिभाशाली बच्चे रहे। वह एक असाधारण रूप से प्रतिभाशाली बच्चे रहे या होशियार बच्चे रहे। हिज फादर, उनके पिता, Jainulabdeen was a boat owner. उनके पिता जैनुलब्दीन एक नाव मालिक थे। ऑनर का मतलब मालिक और बोट का मतलब नाव। उनके पिता जैनुलब्दीन एक नाव मालिक थे। हु जो ferried Hindu pilgrims at the Rameswaram temple in Tamil Nadu. Ferried का मतलब होता है बच्चों नौका से सवारी या माल ढोना। हिंदू पिलग्रिम्स का मतलब यात्रियों। रामेश्वर टेम्पल, रामेश्वर में एक मंदिर है, रामेश्वर टेम्पल तमिलनाडु में एक मंदिर है। तो जैनुलब्दीन, उनके पिता जैनुलब्दीन एक नाव के मालिक थे जो, हु का मतलब जो, जो तमिलनाडु के, जो तमिलनाडु के रामेश्वर मंदिर में हिंदू तीर्थयात्रियों को नाव से लेकर जाते थे। जो तमिलनाडु के रामेश्वर मंदिर में हिंदू तीर्थयात्रियों को नाव से लेकर जाते थे। फेरिड का मतलब, फेरिड का मतलब होता है बच्चों नाव से सवारी या माल ढोना। तो नाव से एक स्थान से दूसरे स्थान, यानी कि उस पार से मंदिर तक और मंदिर से फिर उस पार तक छोड़ने जाते थे सवारियों को। His father was also an imam at the local mosque. उनके पिता स्थानीय मस्जिद में एक इमाम भी थे। उनके पिता, उनके पिता एक स्थानीय मस्जिद में, मॉस्क्यू का मतलब मस्जिद, उनके पिता एक स्थानीय मस्जिद में एक इमाम भी थे। एंड और his mother Asiyamma was a housewife. Housewife का मतलब घरेलू स्त्री, जो बस घर को ही देखने वाली घरेलू स्त्री। उनकी माता आसियम्मा एक गृहिणी थी या एक घरेलू स्त्री थी। He started working at a young age. उन्होंने छोटू, उन्होंने छोटी आयु से ही काम करना शुरू कर दिया था। स्टार्टेड का मतलब शुरू कर दिया, वर्किंग काम, यंग एज छोटी आयु से ही, उन्होंने छोटी आयु से ही काम करना शुरू कर दिया था। He sold tamarind seeds. Tamarind seeds का मतलब इमली के बीज, एंड न्यूज़पेपर और अखबार, टू सपोर्ट हिज फैमिली.
और सोल्ड का मतलब बेचते थे। वह अपने परिवार की आर्थिक मदद के लिए, यानी कि अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए, रुपए की सहायता करने के लिए, वह अपने परिवार की आर्थिक मदद करने के लिए इमली के बीज और अखबार बेचते थे। After completing his schooling at the Rameswaram elementary school, Rameshwar Rameswaram elementary school का मतलब रामेश्वरम प्राथमिक विद्यालय। कंप्लीटिंग का मतलब पूरी करना, कंप्लीट का मतलब पूरा करना, स्कूलिंग स्कूल की पढ़ाई। अपनी स्कूल की पढ़ाई रामेश्वरम प्राथमिक विद्यालय से करने के बाद, आफ्टर का मतलब बाद, अपनी स्कूल की पढ़ाई रामेश्वरम प्राथमिक विद्यालय से करने के बाद Kalam went to attend Saint Joseph's College in Tiruchirappalli. Tiruchirappalli. Kalam went to attend Saint Joseph's College in Tiruchirappalli. Kalam ने कलाम ने तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ्स कॉलेज में दाखिला लिया या एडमिशन लिया। कलाम ने तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ्स कॉलेज में दाखिला लिया। The college was affiliated to the University of Madras. यह कॉलेज मद्रास विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त था। एफिलिएटेड का मतलब बच्चों ये होता है एक तरीके से अटैच, मद्रास की जो यूनिवर्सिटी है उससे अटैच था या मान्यता प्राप्त था, तो उन्होंने ये तिरु तिरुचिरापल्ली में खोल लिया था। The college was affiliated to the University of Madras. यह कॉलेज मद्रास विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त था, यानी कि अटैच था। वेयर फ्रॉम जहाँ से he graduated in physics in 1954। Graduated का मतलब स्नातक, जहाँ से उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में भौतिक विज्ञान से स्नातक किया, जहाँ से उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में भौतिक विज्ञान से स्नातक किया। He specialized in aero engineering from Madras Institute of Technology MIT. MIT का full form Madras Institute of Technology.
स्पेशलाइज्ड का मतलब होता है विशेषज्ञता प्राप्त, विशेषज्ञता प्राप्त या उस बारे में अच्छे से जान लेना, विशेषज्ञ हो जाना उस चीज़ का। He specialized in aero engineering from Madras Institute of Technology MIT. उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से एरो इंजीनियरिंग में विशेषज्ञता प्राप्त की या आप कहो एरो इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की। उन्होंने, उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से एरो इंजीनियरिंग में विशेषज्ञता प्राप्त की या एरो इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की। Doctor Abdul Kalam was a great scientist. Scientist का मतलब वैज्ञानिक, ग्रेट का मतलब महान। अब्दुल कलाम एक महान वैज्ञानिक थे। He was made the chancellor of the Institute of Space Science and Technology. Chancellor का मतलब होता है बच्चों कुलाधिपति। कुलाधिपति अगर आप नहीं जानते हैं तो सचिव, चाहे आप सचिव कहो चाहे कुलाधिपति, एक ही बात है। He was made the chancellor of the Institute of Space Science and Technology. वह अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान के कुलाधिपति भी बने या सचिव बने, यानी कि Institute of Space Science and Technology, अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान के सचिव भी बने, वह सचिव भी बने। He worked in Defence Research and Development Organisation, यानी कि Defence Research and Development Organisation का डीआरडीओ का फुल फॉर्म है ये। He worked in Defence Research and Development Organisation in 1958। उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने, उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने डीआरडीओ को बोलते हैं रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन में काम किया। एंड और then joined Indian Space Research Organisation, Organisation यानी कि ये इसरो का फुल फॉर्म है। इसरो का full form Indian Research, Indian Space Research Organisation in 1963। और देन का मतलब फिर, और फिर उन्नीस सौ तिरसठ में उन्नीस में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो से जुड़े, यानी कि इसरो से ज्वाइंट का मतलब जुड़े। और फिर उन्नीस में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो से जुड़े। He made significant contribution to Indian satellite and also in the missile program of DRDO. Significant contribution का मतलब होता है बच्चों महत्वपूर्ण योगदान। इंडियन सैटेलाइट का मतलब होता है भारतीय उपग्रह। मिसाइल प्रोग्राम का मतलब होता है प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम ऑफ डीआरडीओ, डीआरडीओ का। भारतीय उपग्रह और भारतीय उपग्रह बनाने और साथ ही डीआरडीओ के प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। भारतीय उपग्रह बनाने और साथ ही डीआरडीओ के प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। As a project director of S L V three, S L V three के परियोजना निदेशक के रूप में, प्रोजेक्ट डायरेक्टर परियोजना निदेशक के रूप में, एस एल वी थ्री के परियोजना निदेशक के रूप में ही कंट्रीब्यूटेड, कंट्रीब्यूटेड का मतलब योगदान दिया, to the development and management, development and management का मतलब संचालन, विकास और संचालन, विकास और संचालन of India first indigenous satellite, indigenous satellite का मतलब होता है स्वदेशी उपग्रह। लॉन्च व्हीकल, लॉन्च व्हीकल मतलब होता है प्रक्षेपण यान। S L V three in injecting Rohini satellite in the orbit of the earth. बच्चों एस एल वी थ्री के परियोजना निदेशक के रूप में उनका रोहिणी उपग्रह, उनका रोहिणी उपग्रह को, उनका रोहिणी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा, ऑर्बिट का मतलब कक्षा, पृथ्वी की कक्षा के पास स्थापित करने में, इन इंजेक्टिंग का मतलब स्थापित करने में, उनका रोहिणी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा के पास स्थापित करने में, स्थापित करने में भारत के पहले स्वदेशी उपग्रह, भारत के पहले स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री भारत के पहले स्वदेशी उपग्रह उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री के विकास और संचालन में महत्वपूर्ण योगदान रहा। विकास और संचालन में योगदान दिया। फिर से बताते हैं बच्चों आपको। उनका रोहिणी उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा के पास स्थापित करने में भारत के पहले उपग्रह, भारत के पहले स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री के विकास और संचालन में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ठीक है बच्चों, अगर बच्चों आपको समझ नहीं आ रहा हो तो वीडियो को रोककर या बैक करके अच्छे से समझ लो। ठीक है बच्चों। His greatest contribution was in the field of missiles. Missiles का मतलब प्रक्षेपास्त्र। ग्रेटेस्ट कंट्रीब्यूशन महानतम योगदान, उनका महानतम योगदान प्रक्षेपास्त्र के क्षेत्र में रहा। फील्ड का मतलब क्षेत्र। उनका महानतम योगदान प्रक्षेपास्त्र के क्षेत्र में रहा। अब देखो कौन कौन सी मिसाइल उनके द्वारा बनाई गई। Agni, Prithvi, Akash, Trishul and Nag missiles were developed by him. Developed का मतलब होता है विकसित किए। किसके द्वारा? एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा। अग्नि, पृथ्वी, आकाश, त्रिशूल और नाग प्रक्षेपास्त्र उनके ही द्वारा विकसित किए गए या उनके ही द्वारा विकसित किए। For his work on the development of ballistic missiles or launch vehicle technology. For his work on the development of satellite of ballistic missile and launch vehicle technology. Ballistic प्रक्षेपास्त्र और प्रक्षेपण यान, बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र और प्रक्षेपण यान, लॉन्च व्हीकल मतलब प्रक्षेपण यान, तकनीक विकसित करने के लिए, तकनीक विकसित करने के लिए, डेवलपमेंट का मतलब विकसित करने के लिए, बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र और प्रक्षेपण यान तकनीक विकसित करने के लिए he is known as the missile man of India. He is known as the missile man of India. उन्हें भारत का मिसाइल मैन कहा जाता है या मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते हैं। एक बार फिर से बताते हैं बच्चों, बैलिस्टिक मिसाइल्स यानी कि बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र और प्रक्षेपण यान तकनीक विकसित करने के लिए उन्हें भारत का मिसाइल मैन कहा जाता है या मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते हैं।
Besides being such a great scientist, great scientist का मतलब महान वैज्ञानिक, एक महान वैज्ञानिक होने के साथ साथ he was a great writer too. Writer, great writer का मतलब महान लेखक, वह एक महान लेखक भी थे। टू का मतलब भी, वह एक महान लेखक भी थे। He has written many books such as, such as का मतलब जैसे, उन्होंने बहुत सी किताबें लिखी हैं। रिटन का मतलब लिखी हैं, मैनी बुक्स बहुत सी किताबें, उन्होंने बहुत सी किताबें लिखी हैं जैसे Wings of Fire, Ignited Minds, Target 3 Billion, Turning Points, India 2020, a Vision for the New Millennium और माई जर्नी। उन्होंने एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इतनी किताबें ये लिखी हैं। ही हैज़ मेंशन्ड, मेंशन का मतलब उल्लेख किया, in his dream, his dream अपने सपनों में, मेकिंग इंडिया मतलब भारत को बनाने के लिए, अ डेवलप्ड कंट्री एक विकसित देश, इन हिज बुक अपनी किताब में, उन्होंने अपनी किताब में India 2020 a vision for the new millennium, अपनी किताब में India 2020 a vision for the new millennium में उन्होंने भारत को एक विकसित देश बनाने के अपने सपनों का उल्लेख किया है। यानी कि उन्होंने ये दो किताबें लिखी हैं, इंडिया 2020 और a vision for the new millennium. इस पुस्तक में उन्होंने लिखा है भारत को एक विकसित, विकसित देश बनाने में अपनों सपनों का उल्लेख किया है। इस किताब में उन्होंने सपनों का उल्लेख किया है कि भारत एक विकसित देश बनेगा। His advice to the youngster of a nation was to dream, dream, dream. Youngster का मतलब युवाओं, ऑफ द नेशन राष्ट्र या देश, राष्ट्र के युवाओं, देश या राष्ट्र के युवाओं के लिए उनकी सलाह थी। एडवाइस का मतलब सलाह, देश या राष्ट्र के युवाओं के लिए उनकी सलाह थी, सपने लो, सपने लो, सपने लो। ड्रीम, ड्रीम, ड्रीम का मतलब सपने लो, सपने लो, सपने लो। Dreams transform into thoughts and thoughts result in action. Transform का मतलब परिवर्तन होते हैं, ड्रीम्स स्वप्न, थॉट्स का मतलब विचारों में या सोच में, एंड थॉट्स और सोच में, रिजल्ट परिणाम, इन एक्शन यानी कि कर्म है, कर्म में। सपने लो, सपने लो, सपने लो।
सपने सोच में परिवर्तन होते हैं, सपने सोच में परिवर्तन होते हैं और सोच का परिणाम कर्म है, और सोच का परिणाम कर्म है। वो ये कहते हैं कि सपने देखो, सपने देखो, जब सपने देखोगे तो सोच में परिवर्तन होंगे, जब सोच में परिवर्तन होंगे तो उसका कुछ ना कुछ तो करोगे ही, कर्म में परिणाम आएगा। उनके कहने का मतलब बच्चों ये, इसलिए सपने देखो और सोच में परिवर्तन करो और उसको, उसका परिणाम कर्म होगा। ठीक है बच्चों। The government of India honoured with him with, honoured का मतलब सम्मानित किया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत की सरकार ने, भारत की सरकार ने उन्हें सम्मानित किया। किससे किससे किया? विद पद्म भूषण 1981, पद्म विभूषण 1990, भारत रत्न 1997, including Indira Gandhi award for national integration 1997। देखो भारत सरकार ने उन्हें सम्मानित किया कौन-कौन से अवार्ड या पुरस्कार से? पद्म भूषण 1981 में मिला, पद्म विभूषण 1990 में मिला, भारत रत्न और इंदिरा गांधी अवार्ड उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको मिला, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता, राष्ट्रीय एकता पुरस्कार और भारत रत्न उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको मिला, भारत सरकार द्वारा सम्मानित किए गए। ये देखिए राष्ट्रपति के आर नारायण जी एपीजे अब्दुल कलाम जी को भारत रत्न दे रहे हैं। Doctor Kalam passed away on twenty seventh July two thousand fifteen while delivering a lecture at the Indian Institute of Management. Indian Institute of Management IIM का फुल फॉर्म है ये। इन शिलोंग, शिलोंग में 27 जुलाई, पास्ड अवे का मतलब गुजर गए, 27 जुलाई 2015 को शिलोंग में भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग में व्याख्या, व्याख्यान देते समय, डिलीवरिंग अ लेक्चर यानी कि व्याख्यान देते समय उनकी मृत्यु हो गई, यानी कि वो गुजर गए 27 जुलाई 2015 को। किसी कॉलेज में व्याख्यान दे रहे थे भारतीय प्रबंध संस्थान में, तो उनकी वहाँ व्या-, व्याख्यान देते समय मृत्यु हो गई। The whole world was shocked, shocked का मतलब सदमे में, पूरी दुनिया सदमे में थी। एंड और saddened by the sudden and untimely death of the simple humble yet one of the greatest man of our times.
Of one of humble yet one of the greatest man of our times का मतलब हमारे समय के एक सबसे महान व्यक्ति। पूरी दुनिया सदमे में थी, पूरी दुनिया सदमे में थी और साधारण विनम्र साथ ही हमारे समय के सबसे महान व्यक्ति की अचानक और अकाल मृत्यु, अल्टीमेटली डेथ का मतलब अकाल मृत्यु के बारे में जानकर। पूरी दुनिया सदमे में थी, साधारण विनम्र साथ ही हमारे समय के एक महान व्यक्ति की अचानक और अकाल मृत्यु के बारे में जानकर। एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखा है, if you want to shine like a sun first burn like a sun. यानी कि शाइन का मतलब चमकना, लाइक अ सन सूर्य की तरह। यदि तुम सूर्य की तरह चमकना चाहते हो, फर्स्ट बर्न, बर्न का मतलब जलना, पहले जलना पड़ेगा, लाइक अ सन सूर्य की तरह जलना पड़ेगा। अगर तुम सूर्य की तरह चमकना चाहते हो तो तुमको पहले जलना पड़ेगा। जब सूर्य जलता है तभी तो रोशनी देता है। तो ऐसे ही कहने का मतलब इनका ये, अगर तुम कुछ अच्छा करना चाहते हो तो आपको बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है बच्चों। बच्चों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.